भारत की सेकुलरिजम के पर चर्चागर करनी है तो मैं बहुत जिम्मेवारे के साथ आज और गंबीरता से बात करना चाहता हूँ भारत का सेकुलरिजम इसलिय नहीं है कि समिधान के अंदर उस सब्द जोड़ दिया गया है भारत हजारों साल से सर्वपंत संभवाव इस तत्वज्ञान से जुड़ा हुआ है भारत ही दुनिया में एक देश है जिसकी फिलोसोफी कहती है एकमसत विप्राहा बहुता वधनती सत्य एक है जानकार लोग उसको अलग-अलग रूप में प्रस्तूत करते हैं दुप धारत ही एक देश हैं जो कहता है है सरवख अपी शुखेनसंतु सरवख निरामया सद्डृ सर्वय बदराने पश्चंतू मां कस्थी दूख मुए भाग विड़ा रट कभी ये नहीं कहता हिंदू सुकेनसुखियर इस अ कहता है भारत सब के लिए सोचने वाला देश है और भारत का हजारों साल का इत्यार ने कि हिंदुस्तान में कभी तलवार ले करके कभी दुनिया के विचार पर संप्रदाय पर समाय पर हमला नहीं बोला है विस्तार वाद यह भारत की ब्लड में नहीं है उस भारत को बिन संप्रदाय लोग कि भारत की बिन समर्दायक्ता के नाम पर कल बयाम भाई जी की है कि भारत की बिन समर्दायक्ता के ताकत इतनी जोड़दार है और यह हमारी रगों में है स्वंभ गजान में हमारी division में हम सर्व समावेशक है यह देश ऐसा है जो प्रकूर्ती की भी पूजा करता है पैड की भी पूजा करता है पानी की भी पूजा करता है यहां कोई पराया हो यह नहीं सकता है पुरे ब्रह्मान को अपना मानता है पुरे विश्व को परिवार मानता है यह समाज है और उस समाज में अगर इस प्रकार की भार्षा बोली जाए कभी कबार कोई घटना घटे है अगर किसे का बयान आ जाए? क्या हिंदुस्तान का सेकुलरिज्थम इतना रद्धी है क्या? कि कोई एक बना हिंदे तो खराब हो जाएगा? और इसलिए फारुग अबदुल्ला से मैं कहना चाहता हूँ, हजारों साल के हिंदुस्तान की इतिहास में, भारत की हजारों साल की म सबसे बड़ी चोट गहरी चोट अगर कहीं पड़ी है तो कश्मीर में पड़ी है और वो भी सिमान फारुग अब्दला जी आपके पिताजी की राजनीती के चलते हुआ है सिमान फारुग अब्दला जी आपके बेटे की राजनीती के चलते हुआ है इस देश में कश्मीर एक ही है जहां से पंडितों को धर्म के अधार पर निकाल दिया गया जो सुफी परंपरा की भूमी थी उसको आपने नीजी राजनीती स्वात के लिए संपरदाय के रंग से रंग दिया है और इसलिए आपको बयान करने वालों को मोदी को वोड़ देने वालों को दर्या में डुबोने की बात करते हो पहले आपके पिताजी आप आपका बेट और युट को सारी दुनिया में कोमी रंग देने का पाप कश्मीर की धर्ति नाएक प्रकार की अ और अगर दूबना है तो किसने डूबना चाहिए जरत दर्पन में अपना चेहरा देख लो आपके पिताजी का चेहरा दर्पन के सामने खड़ा करकर के यह सवाल पूछो कि कश्मीर के पंडितों को वहां से ख़देड देने वाले लोग किस मुझ से किस मुझ से देश को बिं कि हम आज भी हमारे संस्कारों के कारण हमारे ब्लड के कारण राजरीति के कारण नहीं राश्ट्र भक्ति के कारण कहते हैं भारत सर्वपन्त संवभाव का मार्ग ही बारत के लिए स्रेश्ट्र मार्ग है वोट्बेंग की राजरीति नहीं विकास की राजरीति ही भारत के सबका साथ सबका विकास और हम उसी मुंत्र पर चलेंगे फारुक अब्दुला साथ जैसे कितने ही लोग अनापसना बाते करें इससे गाड़ी डिरल होने वाली नहीं है देश उच्छ मुल्यों पर चला है जैज जगत का मंत्र ले करके चला है वसुधाय कुरुम्गम का लग झाल झाल